Prabhat Khabar.com, विश्वास वही, रफ्तार नहीं।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Prabhat Khabar. मैं हूं आपके साथ रितु सुमन। धनबाद जज उत्तम आनंद मौत मामले का खुलासा सीबीआइ जल्द से जल्द करना चाहती है। रविवार यानी कल भी सीबीआइ ने घटनास्थल पर सीन रिक्रिएट किया। सीबीआइ टीम आरोपी ऑटो चालक लखन वर्मा और राहुल वर्मा को घटनास्थल पर ले गई। जिस ऑटो से टक्कर हुई थी उसे भी लाया गया। घटनास्थल पर ऑटो को चालू किया गया। लखन ने ऑटो चलाया और राहुल उसके बगल में बैठा। एक सीबीआइ कर्मी उसी तरह वॉक कर रहा था जैसे न्यायाधीश मॉर्निंग वॉक कर रहे थे। लखन ने सीबीआइ कर्मी को उसी जगह पर टक्कर मारकर गिराया जैसे पहले की घटना में हुआ था। हालांकि ये टक्कर नकली थी। उसी वक्त सीबीआइ कर्मी ने जमीन पर गिरकर देखा कैसे न्यायाधीश को चोट लगी। सीबीआइ ने क्राइम सीन दोहराकर सबूत जुटाने की कोशिश की। सीबीआइ ने सीन रिक्रिएट करने में इस बात का ध्यान रखा कि जिस वक्त 28 जुलाई की सुबह 5:12 पर घटना हुई उसे उसी समय दोहराया जाए। रविवार को सीन रिक्रिएट करने का समय भी लगभग वही था। हालांकि जांच सुबह 9 बजे तक चलती रही। सीबीआइ ने पता करने का प्रयास किया कि जज उत्तम आनंद की मौत कैसे हुई थी। 3D laser technique का इस्तेमाल करते हुए ऑटो की स्पीड, सड़क पर उसका घुमाव, सड़क की स्थिति, ब्रेक लगा था या नहीं, जज धक्का लगने के बाद कैसे गिरे जैसे कई चीजों को दोहराया गया। धनबाद के जज उत्तम आनंद की मौत के मामले में जांच कर रही सीबीआइ की टीम रविवार शाम में हजारीबाग शिवपुरी के उनके आवास पर पहुंची और उनके पिता और उनके भाई से सीबीआइ अधिकारियों ने 1 घंटे से ज्यादा देर तक बातचीत की। उन्होंने उत्तम आनंद की पोस्टिंग से जुड़ी जानकारी ली। सीबीआइ टीम ने ऑटो के आगे की बॉडी और मिरर से किसी को कितनी जोर से धक्का लग सकता है, हर एक एंगल को नोट किया। सीबीआइ अपने एंगल और पोस्टमार्टम रिपोर्ट का मिलान करवाएगी। मिलान के बाद ही ये पक्का हो पाएगा कि ऑटो से टक्कर लगी है या फिर किसी हथियार से प्रहार किया गया है।
Prabhat Khabar.com, विश्वास वही, रफ्तार नहीं।